Hello and welcome to your favourite channel Braino Solution. देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर सिक्स में ये कह रहे हैं तो हमारे पास एक टेबल है, ठीक है। यहाँ पे ये कह रहे हैं ये ट्वेंटी फाइव घर हैं, ठीक है, जिसमें ये बताना है कि कितना कितना डेली जो है उनका खर्चा होता है। तो हंड्रेड से वन फिफ्टी के बीच में चार घरों में होता है, ठीक है, पाँच घरों में वन फिफ्टी से टू हंड्रेड के बीच में होता है। तो हम क्या करते हैं बच्चों, उसका मीन निकालना है हमें। तो मैंने क्या करा है, इस टाइप की एक टेबल बना ली है, ठीक। मैंने डेली एक्सपेंडिचर्स ऐसे लिख लिए हैं, हाउस होल्ड इधर बना लिया, लिख लिया है, ठीक है। ये तुम्हारी एफ आई हो जाएगा। तो ये कितना है आपका, दिस इज़ फाइव, फिर सॉरी फोर फाइव, फिर ये ट्वेल्व, then two, then two, ठीक है। एक्स आई क्या होता है बच्चों, एक्स आई होता है तुम्हारा upper limit plus lower limit divided by two, ठीक है। Hundred plus one fifty divided by two, ये आ जाएगा टू फिफ्टी बाय टू, ये आ जाएगा वन ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ पे एक्स आई आ गया तुम्हारा क्लास मार्क वन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब तुम देखो सेकंड वाले में ये है वन फिफ्टी और ये है टू हंड्रेड, तो क्लास मार्क कितना बन जाएगा, ये हो जाएगा आ, कितना हो जाएगा थ्री फिफ्टी बाय टू, और थ्री फिफ्टी डिवाइड बाय टू ये कितना हो जाता है वन सेवेंटी फाइव, ठीक है। तो ये लिख दो वन सेवेंटी फाइव, राइट। अब देखो बाकी के सब ऐसे करके निकालने की ज़रूरत नहीं, देखो दोनों में डिफरेंस कितना है, फिफ्टी का है, तो मैं फिफ्टी फिफ्टी अगर सब में ऐड कर दूंगी ना तो मेरे पास सारे क्लास मार्क आ जाएंगे। अगले में फिफ्टी ऐड करो तो ये हो जाएगा टू टू फाइव, फिर करो अगले में तो ये हो जाएगा फिफ्टी ऐड करो टू सेवेंटी फाइव, फिर फिफ्टी ऐड करो तो ये हो जाएगा थ्री ट्वेंटी फाइव, ठीक है, क्लियर है। ये हम कर रहे हैं बच्चों step deviation method से, क्योंकि देखो कैलकुलेशन इतनी बड़ी है ना, अगर हमने डायरेक्ट मेथड से करा तो हमारी कैलकुलेशन में मिस्टेक हो जाएगी, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हम डी आई निकालते हैं, डी आई का फॉर्मूला क्या है, X I minus A. A क्या होता है बच्चों, क्लास मार्क का जो मिडिल वाला होता है। देखो ये कितने हैं, थ्री फोर फाइव, पाँच है, तो मैंने सेंटर वाला क्लास मार्क ले लिया, अज्यूम्ड मीन। ए क्या होता है तुम्हारा, A is your assumed mean, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, ए टू टू फाइव, ठीक। अब तुम देखो D I is equal to X I minus A, मतलब पहले वाले में देखो one twenty five minus two two five कितना हो जाएगा बच्चों, ये माइनस हंड्रेड। अगले वाले में देखो one seventy five minus two two five कितना हो जाएगा, minus fifty. Two two five minus two two five zero. Two seventy five minus two twenty five कितना हो जाएगा, ये तुम्हारा आ जाएगा fifty. Three twenty five minus two two five hundred, ठीक। अब निकालना है तुम्हें यू आई क्या होता है, D I upon H. H क्या होता है बच्चों, एच होता है तुम्हारा upper limit minus lower limit, ठीक है, सही। ये हो जाएगा तुम्हारा फिफ्टी, एच भी आ गया। चलो अब देखो पहले वाले में देखो, इसमें देखो कितना हो जाएगा यू आई, कितना हो जाएगा डी आई, डी कितना है तुम्हारा माइनस हंड्रेड है ना, तो U I is equal to minus hundred upon H कितना है फिफ्टी, तो ये आ जाएगा माइनस टू, ठीक है, सिंपल है। चलो अगला देखो, अगले में है तुम्हारे पास ये है minus fifty, minus fifty upon minus fifty, वो माइनस फिफ्टी अपॉन फिफ्टी हो जाएगा माइनस वन, ठीक है। Zero upon fifty zero, fifty upon fifty one, hundred upon fifty two. Simple, आसान है। चलो अब क्या करना है, एफ आई यू आई इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, two my two into minus two into four minus eight, ठीक, five into minus one minus five, twelve into zero zero, two one ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, ठीक है। क्लियर है बच्चों, सही। चलो अब हमें निकालना है समेशन एफ आई, इन सबको ऐड कर दो। ये पहले ही कह रहे हैं कि देखो ट्वेंटी फाइव हाउस होल्ड है तो इनका सम भी ट्वेंटी फाइव ही आएगा, ठीक, चाहे आप ऐड करके देख लो। अब हमें निकालना है summation F I U I, तो इनका सम कितना है बच्चों, ज़रा करो। Summation F I U I आएगा तुम्हारे पास, ये दोनों हो जाएंगे माइनस थर्टीन, फिर ये हो जाएगा तुम्हारे पास this will come out to be minus seven. F I U I इन सबका सम आ जाएगा माइनस सेवन। चलो अब इसे हम फॉर्मूले में रखते हैं, तो हमें पता है बच्चों यहाँ पे जो तुम्हारा मीन हो जाएगा कितना हो जाएगा, this will be A plus summation F I U I upon summation F I into H, ठीक है। यहाँ पर ए कितना है बच्चों, two two five plus summation F I U I is minus seven, summation F I is twenty five into H कितना आया था fifty, five twenty five two ज़ार फिफ्टी, ठीक। ये हो जाएगा two two five plus two seven ज़ा फोर्टीन, साइन लगेगा माइनस का, माइनस फोर्टीन, ठीक है। ये आ जाएगा two hundred and eleven, this will be the mean here, ठीक है। आई होप अच्छे से समझ में आया होगा। ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching Braino Solutions.